हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल दविंजन में तो फ्रेंट्स बारिस का मौसम आ गया है और चाय की तलब तो सभी को लगती है और चाय के साथ खाने को भी कुछ कुछ चाहिए होता है तो हर समय आप ताजा नास्ता नहीं बना सकते हैं तो आप यह एक बार बना की रख लीजिए और जब भी छोटी मूटी भूख हो तो इसे गर्मा गरम चाय के साथ सर्व करें यह बहुत ही हल्दी होता है बाजार की अपैक्षा तो चलिए बनाना चुरू करते हैं आटे और यह घर का जो आटा होता नॉर्मल आटा और वेसंत का बहुत ही टेस्टी सा नमकीन तो बहुत जो चाय लवर होते हैं और वहर समय जब चाय पीते हैं तो उनको कुछ नो कुछ चुटा-चुटा चाहिए होता है साथ में तो मार्केट सा विस्कृ नमकीन खरिदने अध्य पर ने या पर लिया एकटोरी आटा करते हैं सबसे पहले आटा हम लगाते हमिए कि टो आटे को क्या करेंगे मने ज्zhान अच्छे से अब क्या है अम इसमें ढालेंगे उसमें घी डालेंगे इसमें तो यह देशिय की हमने लिया है घर का तो रहे हैं थार चमठ पैग अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप रिफाइड का भी मोयन लगा सकते हैं लेकिन आटे से बनाएंगे ना नंकिन तो उसमें घी रहता है तो बहुत ही अच्छा बनता है बढ़िया सा लगाएंगे और अच्छा गी इस्तेमाल किया है अब हम क्या करेंगे ? अच्छे से मोल लग गया है अब हम क्या करेंगे ? फोट फट फटा पाने डालके एक बडिया सा टाइब डो बनाएंगे मतलब बहुत ज़़ा धीला भी नहीं बनाएँगे तो देखे फ्रेंट इस तरह से हमें टाइक डो लगा लेना है तो अब हम क्या करेंगे इसे रख देएंगे 15-20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए ताकि यह अच्छे से से सेट हो जाए तो आटा हमें सेट कर लिया है अब हम देखे बेशन का भी डो बनाएंगे तो बेशन हमें शब्सक्राइब कर लिए है इसमें डाल देंके एक चमच लाल मिर्च पाऊडर चमच बाल नमक चमच बालर अजवाइन बुढ़ी है और थोड़ा सा अम सफेद नमक क्यूंक हमें इसमें िृष wal central यह उस्काराइब अच्छे से मिक्स करिए और अब पाने डालके हम इसका गाढ़ा सा खोल बनाएंगे गाढ़ा गोल मतलग कि जैसे रोटी बनाते हैं तो उससे थोड़ा सा धीला होना चाहिए और पकोड़े कितना धीला नहीं करना है हमें आठेँ एब बना लेना है जैने पकोड़े कि यौर्टि नहीं सीचे टोढन देरें बनाना है अब इसका हम रहें हैं 10 मिनिट नट अब अब Warm humidity आटा हमारा सया हो चुका है 15 घूछा है और अब थोड़ा सस और मसल केज को चिकना कर लेंगे थोड़ा सा तो अब इसकी चार बराबर लोईया बना लेंगे तो बस आब इसे हमें अच्छे से घोलकर के थोड़ा सा बेलau लेना हैmos बहुत जादा मोटा बलना है तो देखे इस तरह से जो घलों लेना है तो उनको अइसे ही हम पटला बेल करके मतलब चुटब चुटा-पीस में कट कर लेगे तो देखे इस तरह से हमने छोटो-चुटा-पीस है बहले प समय चात घरिया है। तो आब चलीए देखते तो देखिये बेशन का दो हैं वो अज़े का शाहरा होता इखो होता है आद हम पया धारम तो देखिए जार मैंने भर लिया है और थोड़ा से बचा है तो इसे हम बंद करके सेट कर देंगे तेल गरम हो चुका है अब हम क्या करेंगे किसी में डालके इनको हम तल लेंगे तो बस इसको हलके से उपर से टच करना है और इसे इस तरह से चलाते रहना है तो जो आपको चिपके हुए दिख रहे है वो बाद में बिल्कुल पकने के बाद एकदम छोड़ जाएंगे अपने आप से अलग हो जाएंगे और बहुत ही खुश्क बनके तयार होंगे खुश्क इस तरह है इसी तरह हम दूसरा वाला भी तल लेंगे तो देखेें फ्लें वेन्स मैंने तलके बना लिए है छोटए साइस के अपनी भीष्किट आटे के तो मैं दिखाओंगे आपको तोड़ के दिखाओंगे कितने पढ़िया से इस तरह से देखिए अंदर तक देखिए कितने क्रिस्पी बने एक दम ये देखिए क्रिस्पी में कैसे देखिए खुश्क बने है मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से ये देखिए हाथ से जंबल रहे हैं तो ये देखिए बिल्कुल बिस्किट की तरह खुश्क बने है तो देखे इस तरह से हम पेशन का जो नमकीन है बनाते हैं तो अभी थोड़ी देर से हम प्लच नहीं करेंगे थोड़ी दिर में से हम पलट देंगे देखे एक दो मिलट मैंने इसे छोड़ दिया था अब इसे हम क्या करेंगे इस तरफ करके इस तरह से पलट देंगे तो तो देखे फ्रेंट्स यह गॉल्डन हो चुके हैं आँ अम हम इसे निकाल लेंगे तो देखे फ्रेंट्स तयार है हमारा यह टीटाइम स्नेक्स और एक बार बनाईए तो महीनों खाइए आप यह खराम होता है मार्केट से तो जपो बहुत ही ज kell healthy है क्योंकि आठे और बेशन से बना है तो अगर आपको हमारे आज की रेसिपी बहुत ही ये एसी मैज прокतिते तब तक के लिए थह की अफु आख और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुर मद भूलिएगा हम मिलते रहेंगे आपको ऐसी ही टेस्टी हेल्दी और मज़दार रेसिपी के साथ में तब तक के लिए इंजाय कीजिए बाई बाई